असलाहमुलेकूम देर स्टूडेंट्स आज का जो हमारा टॉपिक है वह है कल्कुलेशन आप स्टेंडर्ड डिवेशन बाई लॉंग मैठ तो इस क्वेच्चन में आप देख सकते हों कि इसमें हमें कलास इंट्रोल जोर फ्रिकेंसीज दी होती है तो कलास इंट्रोल जो हमार फ्रिकेंसीज 3 5 7 5 11 10 455 टोटल नमबर फ्रिकेंसीज 54 तो इस क्वेच्चन में सबसे पहले हमें क्या करना है इस क्वेच्चन में हमें मीड़ पॉइंट्स निकालने होते हैं मीड़ पॉइंट्स इसको कि एक्स से डिनोट करेगी तो पहला जो हमारा ग्रूप है वह है एटी टू-एटि-नाएन एटी-टू-एटि-नाएन का अगर मीड़ पॉइंट्स निकालेगी इसके लिए हमें क्या करना है इसके लिए हमें 80 पलस 89 डिवाइड बे 2 करना है तो जब आप 80 पलस 89 डिवाइड बे 2 करोगे तो उस से हम मिट पाइंट हासिल होगा वह है 84.5 तो काम ब सेकंड गुरूप डैट 70 तो 79 इसका अगर मिट पाइंट निकाले कि वह है 70 पलस 79 डिवाइड बे 2 वह निकले का 74.5 तो इसी तरह जब आप 60 to 69 का निकाल होगे एट विल बेकम 64.5 तो फिर 50 50 to 59 का जम निकाल होगे it will become 54.5 440 to 49 का जम निकाल होगे एट विल बेकम 44.5 30 39 का एट विल बेकम 34.5 20 29 का निकाल होगे विल बेकम 24.5 10 प्लस 19 डिवाइड बेट विल बेकम 14.5 इसका निकाल होगे जिरो टुनाइन का एट विल बेकम 4.5 इस तरह हम लोग ने मिड़ पॉइंट निकाले इस कोशन में सबसे पहले आपको मीन निकालना है अगर आप लोग को मीन आता है तो यह आपके लिए आसां रहेगा तो आप क्या करना है अब हमें fx फ्रिकेंसिज और मिड़ है वह हम लिखेगे fx fx के लिए हमें क्या करनाथ 3 into 84.5 जबाँ मुल्टिपलाइ करोगे 3 into 84.5 it will become 253.5 then 5 x 74.5 it will become 372.5 then 7 x 64.5 it will become 451.5 then 5 x 55 4.5 it will become 272.5 is there 11 x 44.5 it will become become 489.5 then 10 x 34.5 it will become 3 4 5 then 4 x 4 x 24.5 it will become 98 then 14.5 is co multiplicer of 5 kisat it will become 72.5 then last one is 5 multiply 4.5 it will become 22.5 तो इस तरह हम लोग ने fx निकाला आप क्या करना है if fx को हमें add करना है जितने भी टर्म्स यहां पे इनको अप एड़ करना है जब आप एड़ करोगे तो इत विकाम टू तू त्रोई सेवन सेवन पॉइंट फाइव तो यहां तक हमारा जो मीन होता है अब यह में पहले इस क्वेश्चन में स्टेंडर्ड डिवेशन में निकालना होता है तो हम पहले मीन निकालेगे मेन जो की x बार से डिनुटव दा है इस प्रिवाइड बैस ने समीशन अफ एक्स डिवाइड बये एंड हमारा समीशन फ्रिवेश्च जो हो यह वह वह 2 3 7 7.5 पॉइंट एदर डिवाइड बै 55 जब हम इसको इसके साद डिवाइड करेगे इट विकाम पॉटी थी त्री प तो हे जो हमारा 43.2 है यह हमारा मीन निकला है अब क्या करना है यह जो हमारा मीन है यह हर किसी मेट पॉइंट हर कोई जो हमारा पास मिट पांट है उसमें सब्ट्रेक्ट करना यहां पर मैं और एक स्टेप लिखूंगा फर एकजामपल वाइभ वाई क्या होगा वाई सिंपल होगा एक्स माइन जो हम लोग ने मील निकाला 43.2 वो सब्ट्रेक्ट करना एक्स टर्म में मिड़ पॉइंट में सब्ट्रेक्ट करना है हमारा मिड़ पॉइंट पहला है 84.5 उसमें से हमें सब्ट्रेक्ट करना है 43.2 यहां पहले वाले में में लिखूंगा बैद में हमें जोरत नहीं पड़ेगा माइनस 43.2 इट विल गिव उस 41.3 इसी तरह 74.5 में हमें सब्ट्रेक्ट करना है 43.2 इट विल बिकम 31.3 फिर हमें 64.5 में हमें सब्ट्रेक्ट करना है 43.2 इट विल बिकम 21.3 इन 54.5 में हम सब्ट्रेक्ट करना है 43.2 इट विल गिव उस 11.3 here 44.5 में सब्ट्रेक्ट करना है 43.2 इट विल गिव उस 1.3 इस तरह 34.5 में सब्ट्रेक्ट करना है 43.2 इट विल गिव उस minus 8.7 इसी तरह 24.5 में सब्ट्रेक्ट 3.2 इट विल गिव उस मानस 18.7 नेक्स 14.5 में सब्रेक्ट 3.2 इट विल गिव उस माइनस 28.7 लास्ट मिनिक लिगा माइनस 38.7 इस तरह हम लोग ने डिवेशन निकाले जिस आर कॉल्ड डिवेशन अब इन्हीं क्या करना है इन्हीं डिवेशन के में सुकैरिंग करने है यह जो हमारे पास वाइड डिवेशन इनकी सुकैरिंग करेंगे 41.3 x 41.3 it will become 1705.69 this is the first one then second 31.3 x 31.3 it will become 979.69 then third one 21.3 x 21.3 it will become 453.69 11.3 x 11.3 it will become 127.69 1.3 x 1.3 it will become 1.69 minus 8.7 x minus 8.7 minus minus plus it will become 75.69 then another 18.7 x 18.7 it will become three four nine point 69 minus minus plus you happy be minus 28.7 minus 28.7 minus minus plus it will become eight two three point six nine then 38 we have to point a seven into 38.7 minus minus plus a happy be one four nine seven point six nine obviously I'm a last step in the carland that is f y-square yeah come on a y-square joe ham logani nika la is coming up jupal the pallet of frequency use kiss on multiple it and any three three and two one seven zero five point six nine it will become five one one seven one seven point zero seven then second then this five five joe happy frequency of frequency use kiss on multiple it will become four eight nine eight point four five you have to point a then third one of four hundred fifty three point six nine come multiply seven kiss on it will become three one seven five point eight three one seven five point eight three one hundred twenty seven point six nine come multiply can i five kiss at five kiss at it will become you have made a six three eight point four five three four nine point six nine come multiply four kiss at it will become seven five six point nine nine zero was give it three four nine point six nine come multiply four kiss at it will become one three nine eight point seven six of eight hundred twenty three point six nine come multiply five four eight it a point four five तो इस तरह हम लोग ने f y square निकाला आप summation आप जो उपर लिखा हुआ है f y square is equal to जब इनका हम add करेगे calculator पर आप लोग एड़ करोगे यह हमारा टोटल निकला f y square अब क्या है अब हम यहाँ पे अब हम यहाँ पे सिटेंडर्ड डिवेशन निकालेगे standard deviation sd small sigma से denote होगा अब फार्मला लगाने है that is अंडर रूट आप summation आप जो लास्ट स्टेप है summation आप f y square divided by this n तो यहाँ पे मैं आप इसको निकालता हूं अंडर रूट आप इस इस तो सेवन सेक्स वान जिरो पाइन फाइव जो हमारे एफ वाइस के रहे हम पे निकला divided by n 55 55 उसके वैच क्या करेगे यहां पे और एक सिटब में निकालूंगा अंडर रूट आप इसको इसके साथ डिवाइड करेगे तो शेवन सिक्समें 0.95 डिवाइड वाइड वाइड विप्टी फाइड विटम आयू जीरो टू पाइंट टू आप इस फाइव जिरो टू पाइंट टू का अगर आप रूट निकालोंगे वह हमारा आंसर रहे गा है यह एस डी शुमाल सेगमा इस जुक्वाल इसका रू अगर किसी को कोई प्राब्ब्म होगी वह वाट्सअप में से कंटेक्ट कर सकता है थैंक यू वेरी मुच है नाइस डे